हेलो गाइस, नमस्कार, जोहार, सत श्री अकाल। Exam Fighter No 1 पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और UGC NET दिसंबर 2024 के क्लासेस में आप सभी का स्वागत है, जहां पे हमारा मिशन है जेआरएफ। जी हाँ, इसके साथ ही ये क्लासेस आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है जो बिहार में असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं और बिहार के अपकमिंग वैकेंसी में अगर आप चाहते हैं कि आप भी फॉर्म भर सके तो आपके लिए बैट निकालना जरूरी होगा। ये क्लासेस इंपॉर्टेंट है बैट के लिए, बिहार एलिजिबिलिटी टेस्ट के लिए। ये क्लासेस इंपॉर्टेंट है झारखंड में अपकमिंग जेट के लिए, अगर आप झारखंड में असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं तो एक क्लास से हमें तीन जगह बेनिफिट्स मिल रहे हैं। पहला दिसंबर सेशन UGC NET का जो एग्जाम अभी होना है उसमें इंपॉर्टेंट है आपके लिए, दूसरा बैट के लिए और तीसरा जेट के लिए। तीनों का आपको बेनिफिट्स एक ही क्लास से मिल जाएगा। आज हमारा जो यूनिट है unit 9 रहेगा, पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट, लोग विकास और पर्यावरण। और यहां पर आज हम लोग क्या करेंगे ना, पेपर जो आए हुए थे प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चंस इस यूनिट से आए हुए हैं उसको हम लोग बनाने वाले हैं। इस यूनिट से जो प्रश्न अब तक पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। और जी हाँ, इसके अलावे आपको ये कहना चाहेंगे नोएट में यहां से बनेंगे सवाल। जी हाँ, अगर आप इस प्रीवियस ईयर को बना लेते हैं ना तो बहुत सारे क्वेश्चंस रिपीट भी होते हैं UGC NET के एग्जाम्स में, आपको यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन मिल सकता है। तो आपको बहुत ही गहराई से बनाना है। और दूसरा आपको बेनिफिट क्या लेना है ना, जब आप क्वेश्चंस को देखेंगे, क्वेश्चंस पेपर को देखिएगा तो आपको ये आइडिया मिल जाए किस प्रकार के प्रश्नों को हमें ज्यादा फोकस करना चाहिए एग्जाम्स के लिए। चलिए क्लासेस में एंटर करते हैं और फटाफट तरीके से प्रैक्टिस से सॉल्व करते हैं। और एक चीज, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो कि आए हुए थे, अभी हमने पूरा unit 9 कंप्लीट नहीं किया है। तो unit 9 यानी पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट पूरा कंप्लीट हमारा अभी नहीं है, जो लेक्चर्स कंप्लीट नहीं हुआ है। यानी यहाँ पर जो प्रश्न मिलने वाला है आउट ऑफ लेक्चर मिलेगा, जो मैंने नहीं पढ़ाया है वो भी यहाँ पर मिलेगा और जो पढ़ाया है उसका भी मिलेगा। तो यहाँ पे घबराना नहीं है। पिछला जो सेट हमने दिया था, जो मैंने पढ़ाया था वही दिया था, जिसके कारण आप 100% सही कर पाए होंगे। लेकिन यहाँ पर आपको जिस यूनिट को, यूनिट के जिस भाग को हमने पढ़ाया है उससे जो प्रश्न आया होगा उसी को आप कर पाइएगा, अदरवाइज आपको थोड़ा परेशानी हो सकता है। ठीक है, तो उसको भी हम लोग कर लेंगे जब पूरा यूनिट कंप्लीट हो जाएगा, तो फिर एक कंप्लीट सेट बनाएंगे जहां पर आप देखेंगे ना कोई भी सवाल ऐसा नहीं होगा जिसको आप नहीं जान रहे हैं या जिसको आप नहीं पढ़े हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं क्लासेस को। और ये पहला प्रश्न ये आपका पढ़ा हुआ है ना, ये आपका पढ़ा हुआ प्रश्न है। <clears throat> पहला है, क्योटो प्रोटोकॉल के अंतर्गत दूसरी प्रतिबद्धता अवधि में 1990 के स्तर तक कम से कम कितने प्रतिशत हरित गृह गैस यानी ग्रीन हाउस गैस की कटौती का लक्ष्य रखा गया है, की जाएगी, है ना। क्योटो प्रोटोकॉल के अंतर्गत दूसरी प्रतिबद्धता 1990 में 1990 के स्तर तक कम से कम कितने प्रतिशत ग्रीन हाउस गैस को कटौती करने का लक्ष्य रखा गया है? तो <clears throat> ten percent, twelve percent, fifteen percent या एटीन परसेंट, तो ट्वेल्व परसेंट। बी नंबर आंसर होगा। 1990 के स्तर तक लाना है और ग्रीन हाउस जो गैसेस हैं उनको हमको कितना कम करना है, ट्वेल्व परसेंट तक कम करना है। ऑप्शन बी आपका आंसर होगा। ये सर, ये सब जो प्रश्न है सीधे आपको रट लेना होगा ना, सीधे रट लेना होगा, क्योंकि ये प्रश्न आते हैं इस प्रकार के प्रश्न और बार बार पूछे जाते हैं। अगर आपको एग्जैक्ट फिगर याद नहीं है तो फिर दिक्कत हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा अवाहन जन्य प्रदूषक, अवाहन जन्य यानी व्हीकल से नहीं है ना, अवाहन बिना वाहन के, अवाहन यानी बिना वाहन जन्य प्रदूषक है। कौन सा ऐसा प्रदूषक है जो कि वाहन से नहीं होता है? सिंपल सा समझिए। तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन, कार्बन मोनोक्साइड, हाइड्रोकार्बन या कनिक या कणिकीय द्रव्य। तो देखिए वाहन से ना आपका कार्बन मोनोक्साइड तो निकलता ही है, हाइड्रोकार्बन भी निकलता है और कणिकनीय द्रव्य ये भी रहता है। तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी सीएफसी ये नहीं निकलता है। ये कहाँ से निकलता है? फ्रिज और एसी से। सीएफसी कहाँ से निकलता है? फ्रिज और एसी से। ये किसी वाहन से नहीं निकलता है। यहाँ पूछा गया अवाहन जन्य प्रदूषक कौन सा है, तो अवाहन जन्य प्रदूषक में आपका क्या हो जाएगा? क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी सीएफसी। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड, तापमान में वृद्धि के साथ जल निकाय में विघटित ऑक्सीजन का अंश। अगर तापमान में वृद्धि होगा, टेम्परेचर ग्रोथ होगा, टेम्परेचर ग्रोथ करेगा तो क्या होगा? जो ऑक्सीजन हमारा जल निकाय में, यानी कोई भी जल निकाय ले लें, चाहे वो बड़े डैम हो, चाहे समुद्र हो, महासागर हो, तो वहां पर जो जल निकाय में ऑक्सीजन का अंश है, तापमान बढ़ने से क्या होगा? ऑक्सीजन का अंश घटता है, बढ़ता है, स्थिर रहता है, या तापमान परास के अनुसार बढ़ता है या घटता है? तो जी नहीं, तापमान अगर बढ़ेगा ना तो जल में जो ऑक्सीजन की मात्रा है वो घट जाएगी। यानी तापमान में अगर वृद्धि होगा तो सिर्फ जो स्थलीय जीव है उनका ही विनाश नहीं होगा, जो जलीय जीव है उनका भी अस्तित्व खतरे में चला जाएगा। ठीक है, तो घटता है ऑक्सीजन वहां पर भी क्या होगा? घटता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर।
निम्नलिखित में किस प्रदूषक के कारण मानव को कैंसर हो सकता है? निम्नलिखित में से किस प्रदूषक के कारण मानव को कैंसर हो सकता है? कैंसर के लिए उत्तरदायी कौन सा प्रदूषक है हमारा? ओजोन, कीटनाशक या फिर पारा या सीसा। तो जी हाँ, कैंसर के लिए जो उत्तरदायी हमारा प्रदूषक है वो हमारा सीसा है। क्या है? सीसा। ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा। राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन नीति, भारत सरकार की जो जलवायु परिवर्तन नीति है उससे जुड़ा प्रश्न है ये। राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन नीति के भाग में के भाग के रूप में भारत सरकार की वर्ष 2023 तक नवीकरणीय ऊर्जा की संस्थापित क्षमता को कहां तक बढ़ाने का योजना है? भारत सरकार की जो राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन नीति है उसके अनुसार 2030 तक टारगेट बनाया गया है कि हम लोग नवीकरणीय ऊर्जा के रूप में कितना कह सकते हैं कि ऊर्जा का उत्पादन करेंगे। टारगेट कब? 2030 तक के लिए। तो 350 गीगावाट, 175 गीगावाट, 200 गीगावाट या 250 गीगावाट। तो 2050, 2030 तक के लिए जो लक्ष्य रखा गया है वो 350 गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा से, है ना, जो कि आपका प्रदूषण मुक्त होता है, उसको हमको फिर से कह सकते हैं रिन्यू कर सकते हैं। अगला प्रश्न आ गया आपका क्योटो प्रोटोकॉल। क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध क्या चीज से है? ओजोन अवक्षय का, खतरनाक अपशिष्ट या फिर जलवायु परिवर्तन या फिर नाभिकीय ऊर्जा। तो क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध आपका किससे है? जलवायु परिवर्तन से। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर बनेगा, ऑप्शन सी। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, चक्रवात हुदहुद, चक्रवात हुदहुद किस राज्य के तट से टकराया? ये देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ना, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो ये कब आया था? 2014 में आया था। तो हुदहुद उस समय एक चक्रवात आया था हुदहुद। अभी जो आएगा 2024-25 में उससे आपको प्रश्न मिलेगा। अभी जो चक्रवात आया है या आने वाला है एग्जाम के पहले, उससे जुड़ा हुआ प्रश्न आ गया। ये सीए हो गया, करंट अफेयर्स हो गया, ये करंट अफेयर्स से जुड़ा हुआ ये 2014 का प्रश्न है। तो उस समय हुदहुद चक्रवात आया था, है ना, हुदहुद चक्रवात आया था। तो इसलिए 2014 में ये पूछा गया था कि चक्रवात हुदहुद किस राज्य के तट से टकराया था? आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल या गुजरात। तो हुदहुद चक्रवात जो 2014 में आया था ये आपका आंध्र प्रदेश से टकराया था। इस क्वेश्चन को डालने का मेरा मतलब था कि अभी जो चक्रवात 2024 में या आपका एग्जाम से कुछ दिनों पहले जो चक्रवात आएगा तो उसके बारे में आपको पढ़ लेना है, करंट में वहां से प्रश्न आते हैं, ठीक है, डिटेल्स पढ़ लेना है। तो हुदहुद आया था हमारा आंध्र प्रदेश में।
अगला है, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण केंद्र के किस मंत्रालय के अधिकार अंतर्गत आता है? राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकार जो है वो भारत सरकार के किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है, यानी उस पर कंट्रोलिंग किसका है? पर्यावरण मंत्रालय, जल संसाधन मंत्रालय, गृह मामले और रक्षा। तो राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकार यानी राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन जो भी चीजें हैं, एक कहीं भूकंप आ गया, कहीं बाढ़ आ गया, कहीं बहुत बड़ा आंधी तूफान के कारण त्रासदी हो गया, इन सभी चीजों को प्राकृतिक आपदा में हम लोग शामिल करते हैं। इसको हमारा गृह मंत्रालय देखता है। ऑप्शन सी आपका सही होगा। इसको कौन देखता है? हमारा गृह मंत्रालय। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। शहरी क्षेत्रों के ऐसे वायु प्रदूषक, शहरी क्षेत्रों के ऐसे वायु प्रदूषक को चिन्हित कीजिए जिससे मनुष्य की आंखों, मनुष्य की आंखों और श्वसन नली में जलन होता है। यानी शहरी क्षेत्र में ऐसा कौन सा प्रदूषक पाया जाता है जो कि मनुष्य के आंख और जो हमारा श्वसन नली है वहां पे जलन उत्पन्न करता है, वो कौन है? विशिष्ट पदार्थ, पार्टिकुलेट मैटर, नाइट्रोजन का ऑक्साइड, सतही ओजोन या कार्बन मोनोऑक्साइड। तो इसके लिए उत्तरदायी होता है आपका ओजोन, जो आपका सतह में यानी धरती के आसपास जो ओजोन का कुछ तो परसेंटेज पाया जाता है ना, तो वो जो ओजोन होता है ना उसी के कारण हमारा श्वसन नली हो या आंख में जो जलन उत्पन्न होता है कभी लोगों को, इसी कारण सतही ओजोन। ऑप्शन सी आपका सही है, सतही ओजोन। अगला है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में निम्नलिखित में से किन पर्यावरण संबंधी मुद्दों के समाधान के लिए हस्ताक्षर किए गए? देखिए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत बार प्रश्न आया है और देखिए यहाँ पर भी प्रश्न आपका 2019 में आया हुआ प्रश्न है, 2019 में आया था। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में निम्नलिखित में से किस पर्यावरणीय मुद्दों, पर्यावरण से संबंधित मुद्दे थे, तो किस मुद्दों के समाधान के लिए हस्ताक्षर किए गए? ट्रोपोस्फेरिक ओजोन प्रदूषण या स्ट्रेटोस्फीयर में ओजोन का अवक्षय, ग्लोबल वार्मिंग या एसिड रेन, है ना, अम्लीय वर्षा। तो ये था आपका ओजोन परत का जो क्षरण हो रहा था, उसमें जो छिद्र हो रहा था उसको लेकर था, है ना, यानी ओजोन का अवक्षय को लेकर था। ये आपका बी नंबर आंसर होगा। स्ट्रेटोस्फीयर यानी समताप मंडल में ओजोन का जो अवक्षय था, इसी के रिगार्डिंग ये मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आपका हुआ था। तो ये प्रैक्टिस सेट होगी आप सभी के लिए। हमने टेन प्रश्नों का ये सेट बनाया था।
कल फिर से क्लासेस होगी आपका unit 9, और unit 9 में हम लोग अभी क्या देखेंगे, लेक्चर्स होगा। unit 9 में हमारा अभी क्या होगा, लेक्चर्स होगा। और ये प्रैक्टिस सेट था जहां पर हम लोगों ने प्रीवियस ईयर को देखा, जितने भी सेट थे प्रश्न थे ना, ये पिछले साल आए हुए प्रश्न है, किसी न किसी ईयर में UGC NET के एग्जाम में ये पूछा गया प्रश्न है और ये प्रश्न रिपीट भी हो सकते हैं, है ना। UGC NET का आप ट्रेंड देखिएगा, प्रीवियस ईयर के प्रश्नों के यहाँ पर रिपीट भी किया जाता है, ये प्रश्न रिपीट भी होगा। तो आपको बहुत ही गहराई से देखना है और इन प्रश्नों को देखकर आपको ये भी एनालिसिस करना है और ये भी आपके दिमाग में आ जाएगा किस लेवल का प्रश्न पूछा जाता है, किस टाइप का प्रश्न पूछा जाता है। तो चलिए आज हम लोग यहीं पर इस क्लासेस को का the end करते हैं। कल मिलते हैं एक नए क्लासेस में। जय हिंद, जय भारत।